हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करेंगे अतुल ऑटो से रिलेटेड। अतुल ऑटो में यहाँ पर कल के डेट में रिजल्ट आए थे, तो उसका क्या इम्पैक्ट पड़ सकता है उससे रिलेटेड, क्या आगे के लिए ये शेयर अच्छा है उससे रिलेटेड, तो ये सारी की सारी बातें हम करेंगे इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड। टेक्निकल देखेंगे, फंडामेंटल देखेंगे, बट उससे पहले आगे बढ़े आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट और नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी कर रहे हैं, चीज़ों को सीखना है, जितना चीज़ों को सीखोगे उतना यहाँ पर आपका स्टॉक मार्केट पे और उस चार्ट पे ग्रिप आता हुआ नजर आएगा। वीडियोस आती है, जाके देखिए, पता चलेगा कि सारे शेयर भागते हुए ही नजर आते हैं। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन देते नहीं है। और अगर किसी को अच्छे से सीखना है कि क्यों, क्या, कैसे, किस लिए भागते हैं शेयर, ओके, और कब लेने पर भागते हैं शेयर, कब ले बेचने पर गिरते हैं शेयर, ये जानना है तो आप हमारा कोर्स है double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। ट्वेंटी थाउजेंड का कोर्स है, पूरा कोर्स कराया जाएगा, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market है, ऑनलाइन नोट्स दिए जाएंगे, basics to advance technical research fundamental. इस कोर्स को करने के बाद दुनिया की किसी भी मार्केट में जाइएगा और छः महीने से एक साल का एक्सपीरियंस लीजिएगा, देखिएगा, और उसके बाद आप देखेंगे कि आप जो भी ट्रेड ले रहे हैं सारे के सारे सक्सेसफुल होते हुए नजर आ रहे हैं। इसके अलावा हमारा WhatsApp group है, बारह सौ रुपये पर मंथ आप यहाँ पर पे करके हमारे WhatsApp group में ऐड हो सकते हैं, जहाँ पर हम स्टॉक्स देते हैं अच्छे खासे, और आप देखोगे तो बारह percent, two point five percent, three percent, eight percent, eight percent इस तरीके से शेयर यहाँ पर भागते हुए नजर आते हैं। और अगर किसी का पोर्टफोलियो बड़ा और साथ में काम करना चाहता है, ठीक है, आपको प्रॉफिट नहीं हो रहा है, आप सोच रहे हो कि यहाँ पर कैसे आगे बढ़ा जाए, ठीक है, तो आप इन नंबरों पर कॉन्टेक्ट करें, साथ में मिलकर काम करेंगे, ठीक है। मैं आपको सब चीज़ बताते हुए नजर आऊंगा कि किस तरीके से हम यहाँ पर काम करते हैं और कैसे यहाँ पर कितने रिटर्न आपको मिल सकते हैं, वो सभी चीज़ों से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़िए, बढ़ते हैं और जानते हैं। अतुल ऑटो की बात करें तो थ्री सिक्सटी सिक्स रुपीज़ का यहाँ पर शेयर है और लगभग डेढ़ परसेंट ये शेयर गिरता हुआ नजर आया। आठ सौ पचहत्तर रुपए का मार्केट कैप है, तो माइक्रो कैप शेयर है। तो जब भी मैं इस पर्टिकुलर कंपनी की बात करूं और जो जिनमें मार्केट कैप कम हो, तो याद रखिए जब रिटर्न मिलेंगे तो ऐसे रिटर्न मिलेंगे कि आपके कुछ ही टाइम में पैसे डबल होते हुए नजर आएंगे। और अगर जब मार्केट गिरने पे आएगी तो याद रखिए आपके रिटर्न छीन भी लिए जाएंगे। तो इस चीज को क्या रखना है, माइंड में रखना है। शेयर की बात करें प्रमोटर्स, प्रमोटर्स के पास यहाँ पर देखिए शेयर घटते हुए नजर आए हैं 52 से 49, 49 से 46%। तो ये क्या है, ये चीजें थोड़ी सी नेगेटिव इंपैक्ट डालती है। इसके अलावा पब्लिक की होल्डिंग की बात करें, वो पब्लिक की होल्डिंग बढ़ती हुई नजर आई है, पर पब्लिक की होल्डिंग बढ़ी जरूर है, बट किसी एक पर्टिकुलर शख्स ने अच्छे खासी होल्डिंग बढ़ाई है, जिनका नाम है विजय किशन लाल केडिया सर, जिनकी हिस्सेदारी लगभग लगभग अगर हम बात करें डबल होती हुई नजर आई है, डबल तो नहीं, डबल के आसपास है, ठीक है। यहाँ पर देखिए, इसके अलावा यहाँ पर केडिया सिक्योरिटीज भी इनकी है, 1.23% की शेयर इनके पास है। तो यहाँ पर क्या है, इन्होंने हिस्सेदारी अच्छी खासी यहाँ पर बढ़ाते हुए नजर आए हैं। और इससे पहले जब मैंने एक बार वीडियो बनाई थी कि इन्होंने 100 करोड़ रुपीस के आसपास के यहाँ पर डिवेंचर्स खरीदते हुए नजर आए, कन्वर्टेबल डिवेंचर्स खरीदते हुए नजर आए हैं। तो वो सब चीज के बाद शेयर में एक उछाल भी आया था। आपने यहाँ पर देखा भी था कि किस तरीके से शेयर यहाँ पर भागता हुआ नजर आया था, अच्छे खासे रिटर्न बनते हुए नजर आए थे। हमने वीडियो भी बनाई, वो दो सौ रुपये पे शेयर चल रहा था और दो सौ के बाद वो शेयर यहाँ पर आप देखोगे तो डबल होता हुआ नजर आया विद इन एट मंथ और सेवन मंथ्स। तो अब क्या करना चाहिए, क्या यहाँ पर बेचना चाहिए, लेना चाहिए, तो उससे रिलेटेड बातें कर लेते हैं। सबसे पहले आप देखोगे तो यहाँ पर अतुल ऑटो का नाम आपने सुना ही होगा, आप रास्ते में ऑटो देखते होंगे। ओके, मोस्टली जो ऑटो यहाँ पर बनते हैं वो अतुल ऑटो के यहाँ पर बनते हुए नजर आते हैं। इस डोमेस्टिक एंड ओवरसीज मार्केट इनके पास है। अच्छे खासे अलग अलग ब्रांड्स के यहाँ पर ईवी से रिलेटेड, पी, पीएनजी, सीएनजी, हर तरीके के ऑटो यहाँ पर इन्होंने निकाल रखे हैं। ओके, अलग अलग बिजनेस में भी ये कंपनी यहाँ पर काम करती हुई नजर आती है। तो एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट कर लीजिएगा, तो यहाँ पर पूरा आइडिया आता हुआ नजर आएगा कि कंपनी यहाँ पर किस किस चीज से रिलेटेड यहाँ पर काम करती हुई नजर आती है। आ, ऑटो ही नहीं, इसके अलावा जो डिलीवरी के लिए जो आ, छोटे ऑटो आते हैं वो भी ये कंपनी ही बनाती हुई नजर आती है। अच्छा खासा बिजनेस मॉडल है। ओके, यहाँ पर आप सब कुछ जाके यहाँ पर देख सकते हैं इनके बारे में। ई रिक्शा ये बनाते हुए नजर आते हैं, तो अच्छा खासा बिजनेस मॉडल है, इसमें कोई दोहराए वाली बात नहीं है। बट अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर स्टॉक का पी 1411 का दिखा रहा है, शायद ये गलत होगा, ठीक है, इस पे हम यहाँ पर ज्यादा ध्यान देते नहीं है। इंडस्ट्री का पी एक सौ बयासी के आसपास है, ग्यारह का यहाँ पर डेट है कंपनी का, ग्यारह परसेंट का, लगभग लगभग डेट फ्री शेयर है। But R O C R O E अच्छा नहीं है, तो जब R O C R O E अच्छा नहीं होता तो इसका मतलब क्या होता है कि लॉन्ग टर्म के विजन से ऐसे शेयरों को हम यहाँ पर नहीं रख सकते, इस चीज को याद रखिएगा। 434 का इसने 52 वीक हाई लगाया, 366 पर शेयर, शेयर चलता हुआ नजर आ रहा है। पांच रुपए की फेस वैल्यू है, कोई प्लेजिंग नहीं है, ये सारी की सारी पॉजिटिव बातें हैं। अब बात करते हैं कंपनी की, तो यहाँ पर देखिए कल इसके रिजल्ट आए थे, तो रिजल्ट की बात करें तो कंपनी के जो आ, सेल्स है, जो ऑटो की बिक्री है, वो बहुत ज़्यादा कम होती हुई नजर आई। चाहे आप क्वार्टरली बेसिस पर ले लीजिए तो बहुत बुरी हालत थी, और ईयरली बेसिस पे ले लीजिए तो भी बुरी हालत थी। इसके अलावा कंपनी जो यहाँ पर एक दो क्वार्टर इन्होंने ऑपरेटिंग प्रॉफिट जनरेट किया था, नेट प्रॉफिट जनरेट किया था, वो सारा इन्होंने यहाँ पर आप देखे जाए तो नेगेटिव में आता हुआ दिखाई दिया। और नेगेटिव छोटा मोटा नहीं, यहाँ पर देखिए ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे मार्जिन एज वेल एज यहाँ पर इनका जो प्रॉफिट है वो नेगेटिव होता हुआ नजर आया और बहुत ज़्यादा नेगेटिव इम्पैक्ट यहाँ पर मैं कहूँगा इस पर्टिकुलर शेयर का। इसके अलावा कंसोलिडेट रिजल्ट भी देखोगे वो भी यहाँ पर, um, एज इट इज नेगेटिव यहाँ पर दिखाई दिए। इसके अलावा यहाँ पर आप देखोगे ईयरली परफॉर्मेंस, तो ईयरली परफॉर्मेंस डामाडोल यहाँ पर होती हुई नजर आई है और कंपनी अगेन यहाँ पर घाटा करती हुई नजर आई है, जो आग दो क्वार्टर पहले अच्छा दिखाई दे रही थी। रिजल्ट्स की बात करें, रिजल्ट्स बढ़े हैं बट साथ साथ बोरोइंग भी बढ़ती हुई नजर आई है और जो वर्किंग प्रोग्रेस में पैसे खर्च हुए थे वो खत्म हो गए। केवल एक करोड़ रुपए ही इन्वेस्ट यहाँ पर वर्किंग प्रोग्रेस में है। सत्रह करोड़ का इन्वेस्टमेंट और कैश की बात करें तो छह करोड़ का ही कैश यहाँ पर बचा हुआ है। और प्रमोटर्स के पास हम यहाँ पर बात कर चुके हैं कितने शेयर है। अब क्या हो सकता है उससे रिलेटेड बात कर लेते हैं। अगले क्वार्टर के नंबर जिस हिसाब से दिखाई दे रहे हैं शायद अच्छे दोबारा ना आते हुए दिखाई दे, और अगर ऐसा होता है तो शेयर में क्या होगी, एक अच्छी खासी गिरावट होती हुई नजर आ सकती है। और नेगेटिव नंबर है, इसका इम्पैक्ट यहाँ पर होता हुआ नजर आएगा। मैंने कल ये रिजल्ट मुझे लगा था कि इसके अच्छे आएंगे तो मैंने यहाँ पर कुछ क्वांटिटी बाई करी थी, बट एक पर्टिकुलर स्टॉप लॉस तीन सौ पैंसठ रुपए का लगा भी रखा था, तो वो स्टॉप लॉस कल यहाँ पर हिट हुआ और स्टॉप लॉस हिट हुआ तो क्या होता हुआ नजर आया, मैं यहाँ पर एग्जिट हो गया। और अगर हम यहाँ पर देखेंगे और रिजल्ट भी यहाँ पर उस हिसाब से नहीं आए, तो शायद कल जब मार्केट ओपन हो तो एक गैप डाउन होता होता हुआ नजर आ सकता है। शायद इसमें 10 15 20 परसेंट की गिरावट जो सर्किट है वो शायद सर्किट लग सकता है, ठीक है, नीचे के लेवल पे। और अगर भागता है तो यहाँ पर कैच मत करिएगा इस रैली को, क्योंकि अगर आप कैच करेंगे ना तो ऑपरेटर भगाते जरूर है, क्योंकि काफी लोग इस लेवल पे लेके बैठे हुए हैं, ठीक है, और उन्हें यहाँ पर निकलना होगा तो वो कभी ना कभी इस शेयर को भगाएंगे। तो उस केसेस में कोशिश मत करना, और अगर कोशिश कर भी रही हो तो बिना स्टॉप लॉस के यहाँ पर चालू मत हो जाना, अदरवाइज यहाँ पर एक इम्पैक्ट पड़ता हुआ नजर आएगा, शायद आपके यहाँ पर रिटर्न नेगेटिव में कन्वर्ट होते हुए नजर आ सकते हैं। तो मुझे यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर में अभी यहाँ पर विश्वास नहीं रहा है, ठीक है। और अगर तीन सौ बासठ रुपए के नीचे ये शेयर आता है तो सीधे यहाँ पर लेवल्स नजर आते हैं तीन सौ इकतालीस रुपए के और तीन सौ बाईस रुपए के, और शायद दोबारा ये एक जर्नी तय कर सकता है यहाँ पर दो सौ रुपए तक की और दो सौ ढाई सौ रुपए तक की जर्नी यहाँ पर दोबारा यहाँ पर दिखा सकता है। उस केसेस में यहाँ पर शायद एक बार हम देखेंगे, बट और भी बेहतरीन शेयर मार्केट में मौजूद है, ठीक है। किसी के कहने पर किसी के आ, किसी और ने लिया है तो इसलिए हमें शेयर को लेना चाहिए, ये बिल्कुल भी सही आइडिया नहीं है, सही स्ट्रेटेजी नहीं है। हमें हमेशा स्टडी करते रहना है और अच्छे शेयरों को हम रखेंगे तो पैसा बनेगा। और स्टॉप लॉस को फॉलो करिए, ठीक है। अगर आपका पोर्टफोलियो छोटा है तो स्टॉप लॉस को फॉलो करिए ताकि आपके पास अपॉर्चुनिटी रहे। जितनी बार अपॉर्चुनिटी रहेगी, ठीक है, उसमें आप ट्रेड करेंगे तो अच्छा पैसा बनेगा। लॉन्ग टर्म की बात करें तो लॉन्ग टर्म के विजन से भी ये शेयर मुझे ऐसा कुछ खास यहाँ पर नजर नहीं आता, और भी बहुत सारे शेयर है मार्केट में जहाँ पर आप जाके देख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगे लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करिएगा। नंबर अच्छे हैं नहीं, इन नंबरों को यहाँ पर कॉन्टैक्ट कर लीजिए। यहाँ पर कोर्स WhatsApp group में हिस्सेदारी बना सकते हैं, मीन्स हमसे यहाँ पर जुड़ सकते हैं। और अगर किसी को यहाँ पर कांटेक्ट करना है और अपना पोर्टफोलियो दिखवाना है और चेक कराना है और काम करना है तो इन नंबरों पे कांटेक्ट करिए। So thank you so much, God bless.